यह सूप है चपाति यह कर्ड राइस है यह रायता है हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी लोग अच्छे होगे दोस्तों मैं इस समय पर हूँ चेनने एरपोर्ट पर और अगर आप लॉंज एक्सेस के लिए आए हैं मेरी वीडियो पर तो आप सही जगह आए हैं मैं आज आपक आपके कैसे ले सकते हैं तो चलिए बिना किसी देरी के अपनी वीडियो को शुरू करते हैं अगा है अगा है अगा है है और अभी लगभग बज़रें साड़े ग्यारा तो अब लोग की जो फ्लाइट है वो लगभग जो बोडिंग टाइम है वो तीन बजे का है तो हम रहे हैं ताकि वहां पर कोई प्रॉब्लम ना हूँ और लगभग लग जाएगा दस से पंद्रे मट लग जाएगा पौशने में तो चलिए एयरपोर्ट की तर्स चलते हैं तो अभी मैं आ चुका हूं लांज के बाहर और यही में गेट है यहां चेन्नाई एयरपोर्ट पर अरियरपोर्ट आंधर चलते हैं और जो भी प्रसीजर को प्रसीजर था पूरा हो कुका है जो काट था वो मैंने अपना दिखाया है यहां पर इससे उन्होंने दो रुपय काटे और उसके बाद उन्होंने मुझे अलाव कर दिया अंदर लॉंज में एकसेस करने के लिए तो चलिए अब हम लोग अंदर की तरफ चलते हैं और देखते हैं आज क्या-क्या मेन्यू में बना हुआ है तो फाइनली भाई साब हम आकर बैठ गए हैं हाँ पर और जो मेरे मां अभी मैं लेकर आया हैं मेन्यू में यह सूप है यह पापल यह मश्रूम है और दर को ब्रेट जैसा है यह तो यह सारा वो है ओदमत्रोंत्र यह से यहां से बाहर कना जारा हई वंहां रेकिये हैं यह यह जहां से बाहर कना जारा यह खाड़ी यहां पर कि और इसकी मेरी जो बोर्डिंग हो आट गई यहां अगभी वह बीन, नंबर मैं से ही होगी तो को जाधा दूर ने जाना मे nodig injustice चल्र जाना है कि कैसा बनाए यह बढ़िया है बड़ा अच्छा लग रहा है आप यह खाती जाए और सामने जो नदारें वो लेते जाए पहले में फटा-फटे को फिनिश कर लेता हूं फिर आपको भी इतको फिनिश करने वाद अब दूसरे चीज बताऊंगो और क्यक्क चीजें हैं आपन मेन्यू में अब तूप बगारा पीने के बाद और पापड़ा को खाने के बाद अभी टाइम हो गया तुलासा है कोल्डिंग पीने का यह रा कोल्डिंग बगल में स्टैन्विच है और बगल में पेश्टी है तो झाल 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 सुम्रेंग स現在 प Вам को बädारे जाय है ऴुदी बगल में भुबदां कर दो स्टैय को क 뭔 में बगल बगल में सित्व मॉप तो एक जहाज ओड़ चुका है और अभी हम यह पेस्टी उड़ाने वाले हैं तो जहाज उड़ा इदर पेस्टी उड़ी इसनेक्स वारा खाने के बाद अब टाइम हो गया खाना खाने का तो खाने में मैं लेकर आयों यह रेखता है यह कुछ बैगन की सब्जी है यह मतलब ह हमारे तरफ तो इसको तहरी बोलते हैं आपकी तरफ क्या बोलते हैं बता दिए कमेंट में यह पास्ता है इसको उपर मैंने सीजनिंग और चिली फ्लेक्स चड़का है और यह है रायता और यह है छोटी सी मर्चलायों बुनी हुई और रायता सब कुछ बढ़ी हाइदम फाना फाना क्योंकि अब दिए किरे में ट्राइट के जो टाइम है वो भी हो रहा है लगभग अब यह घंटा रहे है मेरे बोर्डिंग होने में सब तक तो पास्ता खा लेंगे चिंसा की कोई बात नहीं है तो चलिए मैं सासा करें रायता टेस्ट करता हूँ इसे प्याज पड़ा काफी बहुत कट्टा हो रहा है जालता है सॉस पास्ता है पास्तर रही है है यह बैंगन की सद्जी यह थी बैंगन की सद्जी एक्दम मतलब यह सांबर हो कि ना उसकी दर टेस्ट आ रहे हैं तो कि यह बैंगन की जादा पड़े थे और सामभड़ी प्राइट एक और प्राइट वड़े के लिए कि लिए इन्डिगो का कि पास्ता तहरी खाने के बाद अब नम्मर अब मीठा खाने का और मैं तो यह सूजी का हलुआ है यह बगल में आलू और एक यह चपाती मैंने चपाती ने खाई थी तो इसको छोड़ दिएगा तो मैंने चपाती ने खाई थी तो मैंने चपाती लेका हैं एक पेस्टी है तो मैंने पेस्टी रुगा लिए अपने अब अलकल कर लेकर आया हैं ज्यादा निकारा रहा है तो सब्सक्राइब थोड़ी एक क्योंकि ज्यादा खात खालूंगा तो प्रब्लम हो जाएगी तो पस थोड़ी थोड़ी सी लीजिए आपकी प्यूंकि हचीफ का टेस्ट होन अब बहुत मीठा लुआ है काफी जादा मीठा है तो मैंने खाफी तो लिया यह काफी सारा और अब मैं आपने हां पर दिखा देता हूं कि अंदर से लॉंच पुरा कैस आ है आई है आपके सेटिंग बैठने की है यह पूरा इधर बैठने का एरिया है अधर और फिट जैस यह सूप है चपाती यह करड़ राइस है यह रायता है चिली फ्लैक्स यह पास्ता यह सौसेज है यह वाइट सौस और यह वेजिटेवल बिर्यानी जिसको मैं आपको तहरी बता रहा था यह तहरी है यह दाल पालत और यह यह मतार था जो बैगान की सब्ची थी वह यह थी इनाई कत्री ककई पुरूलाई वेपुडू यह सूखे आलू यह मुर्ग लवाबदार इसमें चिक्केन है तो मैं तो प्योर वेजटेरियों को ढख देता हूं जल्दी से यह सूजी का हल्वा जो मैं लेकर गया थ अब काफी सारी खाने की चीज़ें यहां देखिए ब्रेट वहर रखी भी है अगरे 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 वाइट सॉस मियोनी है सौरी तो हम लोग खापी की नीचे भी आगा है वेटिंग हॉल में देखिए काफी सारे लोग बैठे है और बहर सामने हमारा जो स्लाइट है वो सामने लगी भी है कर दो हम लाईट है वोग लोग खाने अगरे वोग जाबागी की नीचे सामने हम लोग घ्लियो सामने हम लोग खाना है